हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल आज में बनाने जा रहे हूं पनीर टिक्का आज में पनीर टिक्का आपको बिना विडाउट तंदूर विडाउट ऑवन के गैस पर बनाना बताऊंगी बहुत ही इजी स्टेप्स के साथ तो आप रेसिपी को पूरा वोच करें औ कमेंट करना बिलकुल ना भूले कमेंट करके मुझे जुरूर बताएं कि आपको में रेसिपी कैसी लगी और ऐसी ही नहीं नीरेसिपी देखने के लिए जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को आप ज़रूर पैस कर देना जिससे आपको आने वाली ह नौर्टिफिकेशन मिलता रहेगा चली जल्दी से बना स्टार्ट करते हैं आप देख सकते हैं मैं नहीं आप पर एक पैन ले लिया है पैन में एड़ कर रहे हूं थी टेबल स्पून ऑफ बेसन फ्लोर हम इसको पहले अच्छी से रोस्ट कर लेते हैं भून लेते हैं 2-3 मिनटी हमें इनको भूनना है ज्यादा नहीं पूनना है फ्लेम आपको लो रखन बेसन अमे 9-5 प्लेम में और यह इनको देख सकते हैं में मसाले प्लेमING कर रहे हं आप देख सकते हैं तरहां दकट में मिएक चल aggression जीरा पाउडर कर रही है और में में 2 कश вед जीदि चिर पाऊडर कर रहा हूं कि मैं एड कर यह गोदो ही तरह हूं चुआ कर तरहा हुं ह déc tegen टरिया है आप या अपन क्या इस आप नहीं Вाट कर दिज सकते हैं उIS एड को वन अपींच और सब Gott corn बिल्कुल भी हमें यह वाटर का यूज यहां पर नहीं करना है और हमें दहीं थीक ठाइश करना है केपसिकम और टमेटो ऐड़ कर सकते हैं जो भी आपकी चोईस आप कर सकते हैं इसमें आप इसमें जो भी आपकी चोईस बहुत ही हमिक्स करना यहां मिक्स करना दो क्योंकि पनीर बहुत ज़्यादा सोफ्ट होता है तो हो सकता है प्रिसिस कट भी हो सकते हैं देखिए ऐसे हमें इस अच्छी से मिक्स कर देना है मैं इसको रेस्ट करने के लिए थार्टी टू वन आर्ट्स के लिए फ्रीज में रख दूंगी जिससे की अच्छी से सेट हो जाएगा और जो भी मैं इंगेड़ी यूज कर रहे हैं अपनी रेस्ट में वह समय डिस्कुशन बॉक्स में नोट डाउन कर दूंगी तो आप वहां से देख लेना देखिए मैंने इसको बहुत एच्छे से मिक्स कर दिया अच्छे से कोटिंग हो गई है आप देख सकते हैं मैंने इसको रेस्ट करने के लिए रख दिया था फ्रीज में 30 मिनट के लिए उसके बाद यह अच्छे से से हो गया है देखिए कि एच्छे से हो गया है मैं आपको दिखा देती हूं मैं ऐसे में स्टिक्स ले रही हूँ मैं इसमें एड कर दूंगी देख सकते हैं आप मुझे इंस्ट्राग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं उसकी भी मैंने जो आईडिया स्क्रीन पर मेंशन कर दी है अगर आप मेरे से पर पर प्रस्टनल जुट जाएंगी वहाप मुझे कुछ भी बता सकते हैं कि आप मेरे से क्या रेसिपी देखना चाहते है तो कोस में आपके लिए वह रेसिपी लेकर आऊंगी और में आप पर नियुनी रेसिपी भी अपलोड करती रहती हूं तो आप मुझे वहापर भी फॉलो कर सकते हैं अगर आपका स्टिक्स नहीं है तो आप इसको डिरेक्ट तवे पर भी फ्राई करके बना सकते हैं जैसे देखें में इसको ऐसे स्टिक्स में एड़ कर दिया है ऐसे ही में सारे अपने एड़ कर लेती हूं फटा-फट से आप मुझे फेसबुप पेज़ पे फेसबुप गरप भी फोलो कर सकते हैं उनका भी लिंग मैं आपको डिस्क्रिषिन बॉक्स में दे दूँwhen amount फोलो कर सकते हैं और मैं नई नई रेस्पी आप लोगों के लिए अपने चैनल पर लाती रहती हूँ मैं अर्मुस्ट में डेली ही न्यू रेस्पी अपलोड करती हूँ चैनल पे बहुत ही अच्छी अच्छी तो आम मुझे जल्दी से सब्सक्राइब कर लिए और आप बेल अइकन को जुरूर प्रेस कर दें और आप मुझे ज़िए सपोर्ट करें जिससे कि मैं आपके लिए अच्छा कर्टेट अच्छा अच्छी रेस्पी ला सकूं देखे हमारी बहुत अच्छी से काफे सारी स्टिक्स बनके रेडी हो गई ह स्टिक्स हमने बना के रेडी कर दी है मैंने ऐस पर गैस भी फोईल पेपर सेट कर दिया जिससे कि हमारी जो गैस से वह एकदम नीटन क्लीन रहेगी और ऐसे मैं इसको लो फ्लेम पर अच्छे से सेक लेती हुआ जैसे भी अगर आप जैदा क्रिस्पी चाहते है तो आप थो कुछ नहीं है और नहीं है तंदूर नहीं है कुछ नहीं है विदाउड इसके विया पने टिक का घर में बना के खा सकते हैं बहुत अच्छा लगता है बच्चों को तो यह इवन बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है तो आप ऐसे सी रैस्पी स्ट्राइक करते रहें और कहीं समानी यूज कर रहे हैं कुछ भी ऐसा हमें भार से परचेज नहीं करना पड़ेगा देखें ऐसे ही मैं अपनी फटाफट से सारी स्टिक्स बनाके रेडी कर लेती हूँ और मैं इसको ग्रीन चट्नी के साथ सर्फ करूँ यह ग्रीन चट्नी की रैस्वी मैंने पहले शेयर करी हुई है आप लोग के साथ अगर आपने नहीं देखिए तो लिंक में डिस्कुशन बॉक्स में डाल दूंगी वहां से देख लेना देखिए सारी इस्टिक्स ऐसे मैं फटफट से बनाके रेडी कर लेती हूं और आप मेरे से क्या रेस्पी देखना चाहते हैं प्लीज यह भी आप मुझे कमेंट डाउन करके बताएं अफकोर्स मैं आपके लिए वह रेस्पी जल्दी से जल्दी लानी की कोशिश करूँग तो जल्दी से मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें बैल आपको प्रेस कर दो वीडियो को जल्दी से लाइक करें थैंक्यू थैंक्स वर्वर्च